Welcome back, स्वागत है आपको अपने YouTube channel technical Wasim. आज की वीडियो में मैं आपको दिखाता हूं JKSSB VLW का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कैसे करोगे। मैं इस वीडियो में step by step full process दिखाने वाला हूं कि आप अपना जो JKSSB VLW का ऑनलाइन फॉर्म है वो अप्लाई कैसे करोगे, और साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि आप अपना कैडर सेलेक्ट कैसे करोगे और आप अपना प्रेफरेंस सेलेक्ट कैसे करोगे। और लास्ट पे मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि आप अपनी जो फी है वो ऑनलाइन पे कैसे करोगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा JKSSB। JKSSB search करने के बाद आपके सामने JKSSB का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है apply for various post under advertisement number 3, तो आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा व्यू your application पे। व्यू your application पे क्लिक करने के बाद आपके सामने लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। अगर आपने पहली रजिस्ट्रेशन JKSSB की की है या आपने पहले फॉर्म सबमिट किया तो आपको यहाँ पे फिल करनी होगी अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड, और उसके बाद आपको लॉगिन कर देना है। अगर आप न्यू कैंडिडेट हो, पहली बार JKSSB का फॉर्म भर रहे हो, तो आपको यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करना होगा। साइन अप पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना होगा। तो मैं एक चीज़ आपको बता दूं, जो साइन अप का जो पेज है वो ओपन नहीं हो रहा है JKSSB का, क्योंकि उसमें कुछ एरर है, ये जल्दी सॉल्व हो जाएगी। तो आप को मैं दिखाता हूँ आगे का प्रोसेस। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे फिल करनी होगी अपनी ईमेल आईडी और साथ में पासवर्ड और लॉगिन कर देना होगा। ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है अप्लाई का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा अप्लाई पे। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा select post you want to apply for, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा पंचायत सेक्रेटरी। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी होगी अपनी पोस्ट। उसके बाद आपको सिलेक्ट करना होगा डिपार्टमेंट। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा अपना कैडर। तो चाहे आप अपने यहाँ पे सारे कैडर सेलेक्ट भी कर सकते हो, ये आपकी चॉइस रहेगी, या आपको अगर चॉइस है तो आप 3 कैडर भी सिलेक्ट कर सकते हो, 4 कैडर भी सिलेक्ट कर सकते हो, जो आपकी मर्जी होगी। तो कैडर सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फिल करना होगा अपना प्रेफरेंस। आप किस डिस्ट्रिक्ट में किस कैडर में अपना प्रेफरेंस, कौन सा प्रेफरेंस देना चाहते हो, एक प्रेफरेंस नंबर एक प्रेफरेंस देना चाहते हो, दो देना चाहते हो, तीन देना चाहते हो, वो आपको अपने मर्जी के हिसाब से डालना होगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे प्रेफरेंस देता हूँ अपने होम डिस्ट्रिक्ट का। तो जैसे मैंने प्रेफरेंस नंबर एक दे दिया अपने होम डिस्ट्रिक्ट का, उसके बाद मैं दूसरा प्रेफरेंस देता हूँ, वो आपको अपनी चॉइस रहेगी जो जिस डिस्ट्रिक्ट में आप अपना प्रेफरेंस देना चाहते हो। Order of preference number select करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एंटर करना होगा फादर नेम, उसके बाद आपको यहाँ पे एंटर करना होगा मदर्स नेम, उसके बाद आपको सिलेक्ट करना होगा जेंडर, उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा अपनी कैटेगरी ओपन आरबीए जो भी एसटी हो आप जो भी हो वो आपको सिलेक्ट कर देना। उसके बाद अगर आप कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो आपको यस या नो सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फिल करनी होगी अपनी date of birth. Date of birth fill करने के बाद आप यहाँ आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा आप मैरिड हो कि नहीं। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा डोमिसाइल नंबर, उसके बाद आपको इशूइंग अथॉरिटी सिलेक्ट करना होगा, उसके बाद डिवीजन और उसके बाद आपको सिलेक्ट करना होगा अपना डिस्ट्रिक्ट, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा। फिल करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद उसके उसके बाद आपको यहाँ पे फिल करना होगा हाउस नंबर, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी लोकलिटी फिल करनी होगी, वार्ड नंबर या मोहल्ला, उसके बाद आपको यहाँ पे फिल करना होगा अपना विलेज, उसके बाद आपको फिल करना होगा अपना डिवीजन, उसके बाद फिल करना होगा अपना डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद सिलेक्ट करना होगा अपना तहसील जो भी होगा आपका, उसके बाद आपको सिलेक्ट करना होगा अपना ब्लॉक, ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद आपको सिलेक्ट करना होगा अपनी पंचायत, पंचायत सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे फिल करना होगा अपना पिन कोड। ये सारी डिटेल्स फिल करने के बाद उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम होगा तो आपको यस पे क्लिक करना होगा। यस पे क्लिक करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अगर आप स्पेशली एबलेड पर्सन हो तो आपको यस करना है, अगर नहीं हो तो नो करना है। अगर आप कोई एम्प्लॉय हो जेके गवर्नमेंट का तो आपको यस करना है, अगर नहीं हो तो आपको नो। अगर आप कोई एक्स सर्विस मैन हो तो आपको यस या नो सिलेक्ट करना हो। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अगर आपके खिलाफ कोई एफआईआर लॉन्च हुई है आपके अगेंस्ट तो आप यहाँ पे यस करेंगे। अगर आपके साथ कोई एफआईआर लॉन्च नहीं हुई है तो आपको यहाँ पे नो पे क्लिक करना होगा। नो पे सारों पे नो पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना टेंथ बोर्ड की डिटेल देनी है। अगर आपने जेके बोर्ड से किया है टेंथ या सीबीएसई, आईसीएसई या अदर से किया है तो आप वो सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप फिल करनी होगी आपको टेंथ परसेंटेज, उसके बाद टेंथ रिजल्ट डेट, उसके बाद यहाँ पे फिल करना होगा टेंथ ओवर टेन मार्क्स और मैक्सिमम मार्क्स। उसके बाद आपको ट्वेल्थ की डिटेल्स फिल करनी होगी, आपका जो भी बोर्ड रहेगा वो सिलेक्ट करना होगा, twelfth percentage, twelfth result date और ओवर टेन मार्क्स। उसके बाद आपको यहाँ पे do you have graduation from any recognised university, तो आपको यस पे क्लिक करना होगा। यस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी डिग्री नेम सेलेक्ट करना होगा। आपने बीए किया हो, बीएससी किया हो, एनी स्ट्रीम जो भी होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी होगी अपनी यूनिवर्सिटी का नेम। उसके बाद आपको यहाँ पे फिल करना होगा graduation percentage, graduation result date और ग्रेजुएशन मार्क्स ओवर टेन और ग्रेजुएशन मैक्सिमम मार्क्स आपके कितने हैं। और उसके बाद यहाँ पे फिल करना होगा आपको ग्रेजुएशन मार्क्स ओवर टेन। तो सारी डिटेल्स फिल करने के बाद सारी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा do you have possess the educational qualification as per advertisement notification, तो आपको यहाँ पे यस सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा अपना एग्जामिनेशन सेंटर। आप जम्मू डिवीजन में एग्जामिनेशन देना चाहते हो या कश्मीर डिवीजन, जो भी आपकी मर्जी है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना होगा। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा अपना फोटोग्राफ और साथ में आपको अपलोड करनी होगी अपनी सिग्नेचर। तो आपका जो फोटोग्राफ साइज है वो लेस देन वन एम बी रहेगा और आपकी जो सिग्नेचर है वो भी लेस देन वन एम बी रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करना होगा। चूज फाइल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा अपना फोटो। उसके बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना करनी होगी अपनी सिग्नेचर। फोटोग्राफ और सिग्नेचर सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपका फोटो और सिग्नेचर सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रीव्यू है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रीव्यू यहाँ से देख सकते हो।
उसके बाद आपको यहाँ सारी डिटेल्स आपको चेक करनी होगी, तो आप अपने फॉर्म को एडिट कर सकते हो बैक जाके। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है बिल डेस्क पेमेंट, तो आपको यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करना होगा। प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने बिल डेस्क पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप अपनी पेमेंट यहाँ से क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या अदर डेबिट कार्ड होंगे या इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट होगी आप आपकी, तो आप अपनी जो फीस है वो पे कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे एंटर करना होगा अपना कार्ड नंबर, उसके बाद आपको मंथ सेलेक्ट करना होगा, ईयर सेलेक्ट करना होगा, अपने कार्ड नंबर सीवीवी, अपने कार्ड का सीवीवी, उसके बाद यहाँ पे कार्ड होल्डर नेम, उसके बाद आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना होगा। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपकी पेमेंट हो जाएगी। उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन आईडी है वो जनरेट हो जाएगा। तो आपके जब एडमिट कार्ड आएंगे vlw के, तो आप अपनी एप्लीकेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ डाल के आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। और ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसी लगी वीडियो? अगर कोई प्रॉब्लम आ रही होगी आपको फॉर्म फिलअप करने में तो आप कमेंट ज़रूर करें। और मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.